Hey everyone, welcome to Judiciary Plus. हम रन कर रहे हैं haryana Judiciary के लिए माइनर एक्ट की सीरीज़। हमने already the Haryana urban control of rent and eviction act of 1973 का एक्ट पूरा कंप्लीट कर लिया है और उसकी वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। मैंने सेपरेट प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है, तो आप जाके वहाँ फाइंड कर सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डाल दूँगी, तो वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। हम अभी रन कर रहे हैं the Punjab court act of 1918 की सीरीज़, जिसमें ऑलरेडी हमने 3 लेक्चर अपलोड कर दिया है। उसकी प्लेलिस्ट भी हमने सेपरेटली क्रिएट कर दी है और मैं वीडियो इस डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी लिंक वीडियो की, तो आप वहाँ से जाके भी देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर के साथ। तो आज का जो हमारा पहला सेक्शन है वो है सेक्शन नंबर 36। ठीक है, अब ये हमें क्या बता रहा है, ये हमें बता रहा है power to fine ministerial officers. ठीक है, अब ये बता रहा है power to fine ministerial officers के बारे में। अब ये कैसे फाइन करेंगे मिनिस्ट्रियल ऑफिसर्स को, तो अ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और a court under the control of district court may fine in any amount not exceeding 1 month salary any ministerial officer of the court for misconduct और neglect in the performance of his duty. यानी कि ये सेक्शन हमें क्या बता रहा है, तो ये सेक्शन हमें बता रहा है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और कोई दूसरी कोर्ट जिस जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के कंट्रोल में रहती है, ठीक है, वो क्या कर सकती है, वो फाइन लगा सकती है किसी भी अमाउंट का जो कि एक मंथ की जो सैलरी होती है ना उस मिनिस्ट्रियल ऑफिसर्स की, उससे ज़्यादा की नहीं होगी। और वो फाइन जो है वो किस लिए लगाया जा रहा है, मिसकंडक्ट और नेग्लेक्ट के कारण लगाया जा रहा है, जो उसके ड्यूटी के परफॉर्मेंस के टाइम में उसने दिखाई थी। ठीक है, इसलिए उसको फाइन लगाया जा रहा है। तो सिंपल शब्दों में यही है कि कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और कोई अदर कोर्ट जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के कंट्रोल में है वो फाइन लगा सकता है मिनिस्ट्रियल ऑफिसर्स पे, उनके मिसकंडक्ट और नेग्लेक्ट बिहेवियर के लिए जो कि वो ड्यूटी परफॉर्म करने के टाइम में दिखाते हैं। और ये जो फाइन है ना वो एक मंथ की सैलरी से ज़्यादा नहीं हो सकता, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फाइन कितना लगा सकते हैं मिनिस्टेरियल ऑफिसर्स पे, तो एक मंथ की सैलरी के लिए। और दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो है ग्राउंड। जो ग्राउंड यहाँ मेंशन किया हुआ है ना, misconduct and neglect, this is also so important. आपको 3-4 ग्राउंड दे देंगे जिसमें एक का ऑप्शन होगा मिसकंडक्ट एंड और नेग्लेक्ट, या, या मिसकंडक्ट और नेग्लेक्ट दो ऑप्शंस होंगे, और ऑप्शन में होगा ए और सी में होगा both A and B and D में होगा नन ऑफ द अबव। तो आपको सी लगाना है, बोथ ए एंड बी। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। ठीक है, तो इसमें दो क्वेश्चन बन सकता है, कितना अमाउंट ऑफ फाइन है और क्या ग्राउंड है। ठीक है, अब जो है सेकेंड क्लॉज ये क्या बोल रहा है, the district court may on appeal or otherwise reverse or modify any order made under subsection 1 by any court under its control and may Of its own motion fine up to the amount of 1 month salary any ministerial officer of any court under its control. यानी कि इसमें भी सिंपल यही बता रहा है कि कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है ना वो अपील में या अदरवाइज भी, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, वो रिवर्स कर सकते हैं या मॉडिफाई कर सकते हैं। रिवर्स मतलब बिल्कुल उल्टा, जो भी डिसीजन दिया था उसका बिल्कुल उल्टा डिसीजन। मॉडिफाई मतलब जो डिसीजन दिया उसको थोड़ा बहुत चेंज करना, ठीक है। तो कर सकता है, क्या कर सकता है, मॉडिफाई और रिवर्स ऑर्डर को कर सकता है जो भी सबसेक्शन 1 में दिया गया है। यानी कि यहाँ जो भी ऑर्डर मेड किया गया ना फाइन का, उसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है अपील में या अदरवाइज मॉडिफाई और रिवर्स कर सकता है ऑर्डर, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कर सकता है या कोई अदर कोर्ट जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के कंट्रोल में है। और वो क्या कब करेगा, अपने मोशन में करेगा, ठीक है, ओन मोशन में करेगा और फाइन कर देगा कहाँ तक, 1 मंथ सैलरी तक उसको फाइन लगा सकता है किसी भी मिनिस्ट्रियल ऑफिसर्स को जो कि कोर्ट के अंदर है, ठीक है, कोई भी मिनिस्ट्रियल ऑफिसर जो कोर्ट का है और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के कंट्रोल में है, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट क्या कर सकता है, अपील पे या अदरवाइज रिवर्स कर सकता है या मॉडिफाई कर सकता है कोई भी ऑर्डर जो सबसेक्शन 1 में दिया गया है, ठीक है। और कोई बाय एनी कोर्ट, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रिवर्स किसका ऑर्डर करेगा, कोई भी कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है ना, यहाँ हमने ऊपर में देखा था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने या कोई अदर कोर्ट जो उसके कंट्रोल में उसने ऑर्डर दिया, तो वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है ना अपील में चेंज करेगा अपना ऑर्डर या किसी और कोर्ट का ऑर्डर, ठीक है, किसी और कोर्ट का ऑर्डर भी वो रिवर्स या मॉडिफाई कर सकता है जो कोर्ट उसके कंट्रोल में है। और ये जो क-, जब करेगा ना तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अपने ओन मोशन में कर सकता है, और जब वो फाइन लगाएगा तो 1 मंथ सैलरी तक लगाएगा उस मिनिस्टीरियल ऑफिसर का जो कि कोर्ट का है और जो उसके कंट्रोल के अंदर में है, ठीक है। तो बस यही सिंपल था, ठीक है। फर्स्ट जो है वो जनरल केस के बारे में है, सेकंड जो है अपील के केस के बारे में है, रिवर्स और मॉडिफाई कर सकते हैं ऑर्डर, ठीक है, और अपना या वैसे कोर्ट का जो उसके कंट्रोल में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के कंट्रोल में, बस इतनी सी बात थी 36 में। अब 37 में क्या बता रहा है, 37 में हमें बताया जा रहा है डेलीगेशन ऑफ डिस्ट्रिक्ट जजेस पावर। अब डिस्ट्रिक्ट जज के पास पावर है, डिस्ट्रिक्ट जज के पास बहुत सारे पावर है और बहुत सारी ड्यूटी भी है, इसीलिए ऐसे प्रोविजंस दिए गए हैं कि डिस्ट्रिक्ट जज जो है ना अपनी पावर किसी और को डेलीगेट कर सकता है, डेलीगेट मतलब पास कर सकता है, और वो अप-, वो अपना टास्क परफॉर्म कर सकता है, ठीक है, किसी और के थ्रू डेलीगेशन करवा सकता है अपना पावर का। तो 37 क्या बोल रहा है, अ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में with the previous sanction of the high court delegate any civil जज सीनियर डिवीजन एट इंटरमीडिएट लेवल। उसमें जो तीनों आते हैं, मैं बार बार एक चीज़ रीड नहीं करूँगी ये चीज़। फिर सिविल जज जूनियर डिवीज़न जो है उसमें जो तीनों आते हैं, In the district the power conferred on a district court by section 33 और 34 of this part and section 24 of the Code of Civil Procedure to be exercised by the civil judge senior division and civil judge junior division, ठीक है, in any specified portion of the district subject to the control of district court, ठीक है। तो अब ये सेक्शन क्या बोल रहा है हम सिंपल शब्दों में समझेंगे। तो इसमें बोल रहा है कि कोई भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ना हो, जो होता है ना, कोई भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वो किसकी परमिशन से, वो हाई कोर्ट की परमिशन से डेलीगेट कर सकता है किसको, सिविल जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज जूनियर डिवीजन को, ठीक है। तो सबसे पहले कौन अथॉरिटी है, डिस्ट्रिक्ट जज जो है, प्रीवियस सेंक्शन किसका लेगा, high court, and then delegate करेगा पावर सिविल जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज जूनियर डिवीजन को। ये जो डेलीगेशन होगा ना पावर का, वो कहाँ होगा, वो डिस्ट्रिक्ट में होगा। वैसे डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पावर कन्फर किया गया है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के द्वारा अंडर सेक्शन 33, 34, इस पार्ट का जो 33 और 34 सेक्शन के अंदर जो पावर कन्फर किया जाता है ना, वो पावर कन्फर किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के द्वारा सिविल जज सीनियर डिवीजन या सिविल जज जूनियर डिवीजन को। और सेक्शन 24 का भी पावर डेलीगेट किया जा सकता है, जो कि 24 किसका है, सीपीसी का। सीपीसी का जो 24 है वो भी पावर डेलीगेट किया जा सकता है, और 33 एंड 34 का भी पावर डेलीगेट किया जाता है, जो इस एक्ट के इस पार्ट में दिया गया है, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि सेक्शन नंबर 24 जो है ना सीपीसी का, वो क्या है। आपके एग्जाम में सीपीसी भी आ रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं, इससे आपका रिवाइज होगा, ठीक है। और ये भी बताएं कि सेक्शन नंबर 33 और 34 जो इस पार्ट का है वो क्या है, ठीक है। तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो सिंपली यही बोल रहा है कि डिस्ट्रिक्ट जज जो है प्रीवियस अप्रूवल लेगा हाई कोर्ट को और डेलीगेट कर देगा अपना पावर सिविल जज सीनियर डिवीजन को और सिविल जज जूनियर डिवीजन को। और कैसे कैसे पावर डेलीगेट कर सकता है, सेक्शन 33, 34 और 24 ऑफ सीपीसी में जो दिए गए हैं, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट उसी डिस्ट्रिक्ट में देगा जहाँ पे वो पावर कन्फर किया गया है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को, ठीक है। और फिर क्या बोल रहा है, और in any specified portion of district, उस डिस्ट्रिक्ट में या उस डिस्ट्रिक्ट के किसी स्पेसिफाइड पोर्शन के लिए, ठीक है। और subjected to the control of district court. और जब वैसे सिविल जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज जूनियर डिवीजन पावर एक्सरसाइज करेगा ना, तब वो कंट्रोल में होगा, किसके कंट्रोल में होगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के कंट्रोल के अंदर काम करेगा, ठीक है, किस उस डिस्ट्रिक्ट में या उसके किसी पोर्शन में, ठीक है। बस यही सिंपली बता रहा है। अगर आप सिंपल एक लाइन में अगर जानना चाहें इस सेक्शन को, तो इसमें बस यही बताया जा रहा है कि ये डेलीगेशन कर रहा है डिस्ट्रिक्ट जज के पावर, क्योंकि क्यों किया जाता है, इसका ऑब्जेक्ट ये है कि डेली डिस्ट्रिक्ट जज के पास काफ़ी वर्क रहता है, तो वो अपना कुछ पोर्शन जो है अपना पावर डेलीगेट कर सकते हैं सिविल जज सीनियर डिवीज़न और सिविल जज जूनियर डिवीज़न को, ठीक है। लेकिन उसके लिए उसको हाई कोर्ट का परमिशन लेना पड़ेगा।
बस इतनी सी बात है। और वो कहाँ एक्सरसाइज करेंगे, किसी भी डिस्ट्रिक्ट के किसी भी पोर्शन में या पूरे डिस्ट्रिक्ट में, और वो कंट्रोल में रहेंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के, ठीक है। और इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर थ्री जो है यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम आएंगे अपने चैप्टर नंबर फोर के ऊपर, जो कि है appellate and revisional jurisdiction of civil court. ये बात कर रहा है appellate and revisional jurisdiction of civil court के बारे में। तो जो सबसे पहला सेक्शन है, सेक्शन नंबर थर्टी एट, ये हमें क्या बता रहा है? ये बता रहा है अपील फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट जजेस और एडिशनल जजेस। किसका अपील जा रहा है? अपील डिस्ट्रिक्ट जजेस के से अपील जा रहा है या एडिशनल जजेस से अपील जा रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या बताया जा रहा है, फर्स्ट क्लॉज में बोल रहा है save as otherwise provided by any enactment for the time being in force an appeal from a decree or order of a district जज और additional district जज exercising original jurisdiction shall lie to the high court. यानी कि यहाँ पे अपील के बारे में बता रहा है, या यहाँ पे बोला जा रहा है जितनी भी अपील होंगी ना, अपील किसी डिक्री से या ऑर्डर से जो कि डिस्ट्रिक्ट जज के डिक्री या ऑर्डर से हो रही है या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के डिक्री या ऑर्डर से हो रही है, जब वो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन एक्सरसाइज कर रहे हैं वो किसके पास जाएगी, वो हाई कोर्ट के पास जाएगी। तो सिंपल चीज़ आप ये समझिए, मैं आपको चार्ट के थ्रू बताती हूँ कि जो डिक्री और ऑर्डर जो भी पास होते हैं ना, किसके द्वारा, डिस्ट्रिक्ट जज के द्वारा या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के द्वारा। तो अपील जो है इसकी अपील वो किसके पास जाएगी, ये अपील जो है ना हाई कोर्ट के पास जाएगी। ये चार्ट ड्रॉ कर लीजिए तो आप जब देखेंगे ना तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। यानी कि डिक्री और ऑर्डर जो भी पास किया है डिस्ट्रिक्ट जज या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज ने, तो उसकी अपील जाएगी हाई कोर्ट के पास। अब सेकेंड क्लॉज क्या बता रहा है, an appeal shall not lie to the high court from a decree or order of an additional district जज in any case in which if the order or decree had been made by the district judge an appeal would not lie to that court. अब सेकेंड क्लॉज जो है ना थोड़ा टेक्निकल है तो ध्यान से सुनिएगा। अब कोई अपील है, ठीक है, अपील अगर वैसे केस में अगर डिस्ट्रिक्ट जज जो है ना अगर वो डिक्री या ऑर्डर पास करती, डिक्री या ऑर्डर पास करती वैसे केस में, तो वो अपील हाई कोर्ट के पास नहीं जाती है। ऐसे कुछ स्पेशल केस में नॉर्मली तो डिस्ट्रिक्ट जज के जो भी डिक्री ऑर्डर जाते हैं तो हाई कोर्ट के पास जाती है, लेकिन स्पेशल केस में अगर उसके पास नहीं जाती वैसे कोई पर्टिकुलर केस के रिलेटेड, तो वैसी अगर केस या सूट जो भी है, अगर वैसी चीज़ जो है ना वो डील की जाती एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के द्वारा, सेम सेम मैटर, ठीक है, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के द्वारा मे, मेड की जाती, तो भी वैसी डिक्री या ऑर्डर जो है ना वो हाई कोर्ट के पास नहीं जाएगी अपील में, याद रखिएगा। तो टेक्निकल लैंग्वेज है इसकी, लेकिन मीनिंग बिल्कुल ही सिंपल है कि अगर डिस्ट्रिक्ट जज जो है ना वो अपील डिस्ट्रिक्ट जज से अपील नहीं जाती हाई कोर्ट में किसी पर्टिकुलर ऑर्डर या डिक्री से रिलेटेड, तो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज ने अगर वैसे पर्टिकुलर डिक्री या ऑर्डर दिया तो उससे भी अपील जो है हाई कोर्ट के पास नहीं जाएगी। देखिए एक बार चेक कर लेते हैं, अगर कोई अपील सेकेंड क्लॉज में दिया है, an appeal shall not lie to the high court from a decree or order of an additional district जज in any case in which if decree or order has been made by the district जज an appeal would not lie to that court. ठीक है, तो अगर अपील वहाँ पे नहीं जाएगी हाई कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट जज के डिसीजन से, तो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के डिसीजन से भी नहीं जाएगी उस पर्टिकुलर मैटर से रिलेटेड। ठीक है, तो यही सिंपल सी चीज़ थी हमारे सेक्शन नंबर 38 में। अब हम चलेंगे अपने नेक्स्ट सेक्शन की ओर, जो कि है हमारा सेक्शन नंबर 39। ठीक है, ये क्या बता रहा है हमें? ये हमें बता रहा है अपील फ्रॉम सिविल जज सीनियर डिवीजन एट इंटरमीडिएट लेवल और सिविल जज जूनियर डिवीजन एट एंट्री लेवल। यानी कि अभी हमने देखा 38 में कि डिस्ट्रिक्ट जज ने अगर कोई जजमेंट दिया, कोई डिक्री या ऑर्डर दिया, तो उसकी अपील जाती थी हाई कोर्ट में। अब हम देखेंगे सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न ने कोई डिक्री या ऑर्डर दी तो अपील किसके पास जाएगी। तो यहाँ बताया जा रहा है save as aforesaid an appeal from a decree or order of civil जज सीनियर डिवीज़न एट इंटरमीडिएट लेवल और सिविल जज जूनियर डिवीज़न एट एंट्री लेवल जो है shall lie to the district जज irrespective of the value of original suit. यानी कि यहाँ बोल रहा है अगर कोई भी डिक्री या ऑर्डर पास किया है सिविल जज सीनियर डिवीज़न ने और सिविल जज जूनियर डिवीज़न ने, तो इसकी अपील कहाँ जाती है? इसकी अपील डिस्ट्रिक्ट जज के पास जाएगी, नो मैटर वैल्यू क्या था और नो मैटर नो मैटर वैल्यू क्या था, और ये ओरिजिनल सूट से जाएगी। ठीक है, तो ये ओरिजिनल सूट से किसके पास जाएगी? डिस्ट्रिक्ट जज। तो अब हम एक बार हायरार्की देख लेते हैं। यानी कि हमने देखा कि जितने भी जितने भी सूट्स जो है ना वो अगर डील करती है सिविल जज, सिविल जज सीनियर, सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न, तो इसकी अपील जो है ना वो हमारी जाएगी डिस्ट्रिक्ट जज के पास। ठीक है, और अगर डिस्ट्रिक्ट जज ने कोई जजमेंट दिया और कोई ऑर्डर या डिक्री दिया तो उसकी अपील जाएगी हाई कोर्ट के पास, सब्जेक्ट टू द एक्सेप्शंस। ठीक है, तो ये है हमारी हायरार्की इस एक्ट के, Punjab Court Act 1918 से रिलेटेड। ठीक है, अब सबसेक्शन 2 क्या बता रहा है? Subject to the provision of subsection 3 an appeal to the court of district court shall be heard by the district जजेस और बाय एन एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जजेस। अब यहाँ सिंपल सी चीज़ बता रहा है जो एक कॉमन सेंस की चीज़ है कि subject to the provision of subsection 3। अब सबसेक्शन 3 में क्या है ये हम नीचे देखेंगे। कोई अपील जो है ना डिस्ट्रिक्ट जज के कोर्ट से वो हर्ड करेगा डिस्ट्रिक्ट जज या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज। ठीक है, अब कोई भी अपील जो है वो जाएगी अगर कोर्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज में तो वो हर्ड कौन करेगा? डिस्ट्रिक्ट जज या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज, कॉमन सेंस बिल्कुल। अब हम ये देखेंगे सबसेक्शन 3 में क्या दिया है जिसके ये सब्जेक्टेड है। तो इसमें बताया गया है an additional district जज shall hear only such Appeal as the high court may by general और स्पेशल ऑर्डर डायरेक्ट और एज द डिस्ट्रिक्ट जज और डिस्ट्रिक्ट में मेक ओवर टू हिम। अब नॉर्मल केस में ना जो अपील होती है डिस्ट्रिक्ट जज को वो डिस्ट्रिक्ट जज ही हर्ड करते हैं, बट जहाँ ऐसा केस हो जहाँ हाई कोर्ट ने जनरल या स्पेशल ऑर्डर देके डायरेक्ट किया है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज को, तो वहाँ पे वैसी अपील जो है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज हर्ड करता है, या तो डिस्ट्रिक्ट जज ने डिस्ट्रिक्ट ने मेक ओवर किया हो उसको एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज को वैसे केस, तो फिर वो हर्ड करेगा, अदरवाइज कौन करेगा, डिस्ट्रिक्ट जज हर्ड करेगा। अब जो है सबसेक्शन 4 हमें क्या बता रहा है, ये बता रहा है all appeal from the decree और ऑर्डर ऑफ सिविल जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज junior division pending in a high court irrespective of the value of original suit shall stand transfer to the district judge exercising original territorial jurisdiction। यानी कि बता रहा है जितनी भी अपील होंगे ना, जितने भी अपील या डिक्री ऑर्डर जो सिविल जज सीनियर डिवीज़न के हैं या सिविल जज जूनियर डिवीज़न के हैं और वो पेंडिंग है हाई कोर्ट में appeal irrespective of their value, value कुछ भी हो सकता है, ठीक है, और वो ओरिजिनल सूट है अगर, तो वो ट्रांसफ़र हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट जज को, ठीक है, जो एक्सरसाइज कर रहा है ओरिजिनल टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन। यानी कि अगर कोई अपील जो है सिविल जज सीनियर डिवीज़न और सिविल जज जूनियर डिवीज़न की पेंडिंग है हाई कोर्ट के पास, किसी भी वैल्यू का हो सकता है, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का होगा, तो ये जो है ट्रांसफ़र हो जाएगी डिस्ट्रिक्ट जज को जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन एक्सरसाइज कर रहा है। अब इसका सबसेक्शन 5 हमें क्या बोल रहा है, high court may by notification direct that appeal lying to the district जज from all or any of the decree or order passed in the original suit by any civil judge senior division at intermediate level or civil judge junior division at entry level shall be preferred to such other civil judge senior division or junior division as may be mentioned in the notification, and the appeal shall thereupon be preferred accordingly, and the court of such civil judge junior division or senior division shall be deemed to be a district court for the purpose of all appeals so preferred. अब ये जो सेक्शन है ना, ये आपको देखने में ज़रूर बड़ा लग रहा है, बट ये बिल्कुल इजी सेक्शन है, ठीक है। अब हम देखते हैं इसमें क्या बताया जा रहा है। जितने भी हाई कोर्ट है ना, वो नोटिफिकेशन दे सकते हैं और डायरेक्ट कर सकते हैं अपील को, जो भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास पड़े हुए हैं, किसी भी डिक्री से या ऑर्डर से जो कि पास हुआ है ओरिजिनल सूट में सिविल डिवी-, सिविल जज सीनियर डिवीज़न के द्वारा या सिविल जज जूनियर डिवीज़न के द्वारा, ठीक है। और वो प्रेफर करेंगे वैसे अदर सिविल जज सीनियर डिवीज़न को या सिविल जज जूनियर डिवीज़न को, ठीक है, जो भी वो मेंशन करेंगे नोटिफिकेशन में उसके अकॉर्डिंगली। और जो अपील, ठीक है, प्रेफर करेंगे ना वो अकॉर्डिंगली, और जो कोर्ट जो है अदर सिविल जज सीनियर डिवीज़न का या जूनियर डिवीज़न का, उसको माना जाएगा कि वो एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है इस पर्पस के लिए, जिस वो सारे पर्पस के लिए जिसके अपील जो है प्रेफर की गई है। तो यही था सिंपल मीनिंग। फिर से मैं एक बार आपको बता देती हूँ।
कि सबसेक्शन फाइव में हमें बस यही बता रहा था कि जितने भी हाई कोर्ट होते हैं ना वो नोटिफिकेशन देके डायरेक्ट कर सकते हैं कि जो भी अपील लाई कर रही है डिस्ट्रिक्ट जज के पास, डिस्ट्रिक्ट जज के सामने जितनी भी अपील लाई कर रही है किसी डिक्री या ऑर्डर से जो कि किसी ओरिजिनल सूट में पास किए गए हैं सिविल जज सीनियर डिवीज़न के द्वारा या सिविल जज जूनियर डिवीज़न के द्वारा, ठीक है, तो वो प्रेफर कर सकता है किसी अदर सिविल जज जूनियर डिवीज़न या सिविल जज सीनियर डिवीज़न को, ठीक है। यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज के पास पास है और डिस्ट्रिक्ट जज के पास पेंडिंग है, लेकिन वो उससे लेकर वो दूसरे सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न को वो दे देता है पास करने के लिए ऑर्डर, ठीक है। और वैसे जब वो वैसा जब वो एक्सरसाइज करेंगे ना ऐसे सिविल जज सीनियर डिवीज़न या जूनियर डिवीज़न, ऐसा पावर जो भी नोटिफिकेशन मेंशन किया गया है, ठीक है, जिसके थ्रू वो अपील प्रेफर की गई है ऐसे सीनियर डिवीज़न या जूनियर डिवीज़न को, तो उन सब कोर्ट को ना माना जाएगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस पर्पज़ के लिए, अपील सारे अपील के लिए जो भी प्रेफर की गई है, ठीक है। ये था हमारा सेक्शन नंबर थर्टी नाइन। अब नेक्स्ट सेक्शन है हमारा सेक्शन नंबर फोर्टी, ठीक है। ये क्या बता रहा है, power to transfer to a civil जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज जूनियर डिवीजन appeal from other civil जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज जूनियर डिवीजन, ठीक है। अब इसमें क्या बताया जा रहा है कि ये पावर बता रहा है ट्रांसफर करने का सिविल जज सीनियर डिवीजन से या सिविल जज जूनियर डिवीजन से अपील किसके पास, अदर सिविल जज सीनियर डिवीजन या अदर सिविल जज जूनियर डिवीजन के पास। तो देखते हैं क्या है, ठीक है। सेक्शन नंबर फोर्टी हमें बता रहा है a district जज may transfer any appeal pending before him from the decree or order of civil जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज junior division to any other civil जज सीनियर डिवीजन और सिविल जज junior division under his administration control competent to dispose of them. यानी कि यहाँ बताया जा रहा है जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होंगे ना, डिस्ट्रिक्ट जज होंगे ना, वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी भी अपील को जो पेंडिंग है उनके सामने, ठीक है, किसी डिक्री या ऑर्डर से जो कि पास किया है सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न। यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज के पास कोई अपील जो है पेंडिंग है और वो पास की गई थी सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न के ऑर्डर या डिक्री से, ठीक है, और वो तो डिस्ट्रिक्ट जज जो है ना वो किसको ट्रांसफ़र करेगा, वो दूसरे सिविल जज सीनियर डिवीज़न या दूसरे सिविल जज जूनियर डिवीज़न को ट्रांसफ़र कर देगा। ऊपर हमने देखा था कि हाई कोर्ट जो है ना वो डिस्ट्रिक्ट जज के पास पेंडिंग है तो उससे लेकर किसी अदर सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न को पार कर ट्रांसफ़र कर देता है सेक्शन नंबर थर्टी नाइन के अंदर। अब सेक्शन नंबर फोर्टी के अंदर डिस्ट्रिक्ट जज को ही पावर दे दिया गया कि उसके पास पेंडिंग है तो वो उठा के किसी और सिविल जज सीनियर डिवीज़न या सिविल जज जूनियर डिवीज़न को ट्रांसफ़र कर सकता है उसके एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल के अंदर, और वो डिस्पोज ऑफ करने के लिए कॉम्पिटेंट होगा उसके लिए, ठीक है। ये बताया गया सब 40 के सबसेक्शन 1 में। अब सबसेक्शन 2 हमें क्या बता रहा है? The district judge may withdraw any appeal so transferred and either hear or dispose of it himself or transfer it to a court under his administrative control competent to dispose of it. यानी कि, यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं ना, वो विड्रॉ कर सकते हैं कोई भी अपील जो कि ट्रांसफ़र की गई है, ताकि हियर कर सके या डिस्पोज ऑफ कर सके वो खुद से, या ट्रांसफ़र कर दे किसी और कोर्ट को जो उसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में है और डिस्पोज ऑफ करने के लिए कॉम्पिटेंट है। यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज के पावर बताया गया है कि वो विड्रॉ भी कर सकता है किसी भी अपील को जो ट्रांसफ़र किया गया है उसको, चाहे खुद से हेयर करने के लिए या डिस्पोज ऑफ करने के लिए, या उसके कोई सबॉर्डिनेट एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में कोई ऐसी कोर्ट है जो कॉम्पिटेंट है वैसे डिस्पोज ऑफ करने के लिए, तो उसको भी वो विड्रॉ कर सकता है वैसे डिस्ट्रिक्ट जज। तो विड्रॉल का पावर दिया गया है सबसेक्शन 2 में। विड्रॉल का पावर कहाँ दिया है? सबसेक्शन 2 में। सॉरी, राइटिंग को थोड़ा इग्नोर करिएगा। 40 के 2 में विड्रॉल का पावर दिया गया, किसको दिया गया है? डिस्ट्रिक्ट जज को। अब सबसेक्शन 3 देखेंगे। Appeal preferred under this section shall be disposed of subject to the rule applicable to the like appeal when disposed of by the district judge. यानी कि जो भी अपील ट्रांसफ़र की जाएगी ना इस सेक्शन के अंदर सिविल जज सीनियर डिवीज़न या जूनियर डिवीज़न को, वो डिस्पोज ऑफ वैसे ही होगा, लाइक मैनर में होगा जैसे डिस्ट्रिक्ट जज डिस्पोज ऑफ करेगा, ठीक है। तो ज-, वैसा ही डिस्पोज ऑफ करेगा सिविल जज सीनियर डिवीज़न या जूनियर डिवीज़न जैसे एक डिस्ट्रिक्ट जज डिस्पोज ऑफ करता है, ठीक है। ये था हमारा सबसेक्शन 3। अब सबसेक्शन 4 क्या बोल रहा है? The power conferred by this section shall be exercised subject to the such general और special order as may from time to time be issued in this behalf by the high court. अब जो भी पावर कन्फर किए गए ना इस सेक्शन के अंदर, वो एक्सरसाइज कैसे होंगे? वैसे वो एक्सरसाइज होंगे subject to the control of general या स्पेशल ऑर्डर, ठीक है। किसके? अ, जो टाइम टू टाइम बने हैं हाई कोर्ट के द्वारा, जो इशू किए गए हैं हाई कोर्ट के द्वारा, ठीक है। तो इस कोर्ट, इस, अ, सेक्शन में जो भी पावर कन्फर किए गए हैं तो वो कौन पावर कन्फर करता है? हाई कोर्ट करता है, टाइम टू टाइम जनरल या स्पेशल ऑर्डर से। तो आज के लिए हमारा ये लास्ट सेक्शन था। अब हम अपने 41 से लेके 51 जो कि 12 सेक्शन बचते हैं और लास्ट का हमारा शेड्यूल बचता है, तो ये सारी चीज़ें हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे और वो हमारा लास्ट लेक्चर होगा the Punjab court act of 1980 का। और इसी के साथ हम कॉल ऑफ कर देंगे इस एक्ट को भी। और इसके बाद मैं सोच रही हूँ कि मैं इंडियन registration Act लूँ। अगर आप भी अग्री करते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हाँ मुझे इंडियन registration Act ही हमें चाहिए। और अगर आप कोई और माइनर एक्ट चाहते हैं हरियाणा के लिए तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताते थे, मैं वो पहले स्टार्ट कर दूँगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। This is all for today.
तो अगर आपने मॉक टेस्ट ज्वाइन नहीं किया है तो मॉक टेस्ट जल्दी जल्दी ज्वाइन कर ले, बहुत ही कम समय बचा हुआ है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप की, वहाँ सारी डिटेल्स मिल जाएंगी आपको, आप मुझे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हो, ठीक है। तो this is advocate Twinkle Jha signing off today's session. Thank you.